किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, क्यों रुक जाते हो चार दिन की मेहनत के बाद, अरे वक्त लगता है बीज को फसल बनने में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों करंट अफेयर। 9 और 10 अप्रैल का करंट अफेयर है दोस्तों, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसी क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम हॉल में देखने को मिलेंगे। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से शीघ्र ही छत्तीसगढ़ के किस जिले में मेथनॉल पॉइंट शुरू होगा? कोंडागांव, बिलासपुर, दुर्ग, सुकमा। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा कोंडागांव। कोंडागांव में शीघ्र एथेनॉल प्लांट शुरू होगा। शासकीय स्वीकृति पश्चात निर्माण कार्य में तेजी आएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। राज्य सरकार ने छत्तीसगढ़ वक्फ बोर्ड के लिए कितने सदस्यों की नियुक्ति की गई है? चार सदस्य, पाँच सदस्य, छः सदस्य, दस सदस्य। करेक्ट हमारा आंसर आता है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा पाँच सदस्य। राज्य सरकार ने छत्तीसगढ़ वक्फ बोर्ड के लिए पाँच सदस्यों की नियुक्ति की है। ये सदस्य अपने में से एक को अध्यक्ष चुनेंगे। संकेत है कि जस्टिस मिहादुद्दीन बोर्ड के अगले चैंपियन होंगे। राज्य सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार केंद्रीय वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के तहत बोर्ड का गठन किया जा रहा है। जारी के अनुसार जस्टिस मिजहाज 11 अप्रैल को अपना पदभार ग्रहण करेंगे। I hope दोस्तों क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार ने हाल ही में कितने वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को बूस्टर डोज लगाने की घोषणा की है? पंद्रह वर्ष, अट्ठारह वर्ष, बीस वर्ष, इक्कीस वर्ष। करेक्ट हमारा आंसर आता है दोस्तों अट्ठारह वर्ष। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार केंद्र सरकार ने हाल ही में 18 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को बूस्टर डोज लगाने की घोषणा की है। सेकंड पॉइंट है, निजी टीकाकरण केंद्रों पर अब 10 अप्रैल से 18 अप्रैल से ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए खुराक उपलब्ध होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, प्रदेश में 15 वर्ष से अधिक आयु के 99% लोगों को कोरोना वैक्सीन का पहला डोज और कितने प्रतिशत लोगों को कोरोना वैक्सीन के दूसरा डोज लगाए जा चुके हैं? 80 परसेंट, तिरासी परसेंट, नब्बे परसेंट, तिरानवे परसेंट। करेक्ट हमारा आंसर आएगा दोस्तों तिरन तिरासी परसेंट। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर आएगा। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं। हमारी टीम के रिकॉर्ड बनाया देश भर में सबसे ज़्यादा वैक्सीन लगवाने वाला देश वालों में छत्तीसगढ़ अव्वल है। कोविड टीकाकरण की राज्य नोडल अधिकारी डॉक्टर प्रियंका शुक्ला ने जारी की है, जानकारी दी है। प्रदेश में 15 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के टीकाकरण का औसत राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा है। राष्ट्रीय स्तर पर इसका औसत पहले एवं दूसरे डोज के लिए क्रमशः 96 और पहला 83% है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से किसने हाल ही में सेमिकॉन इंडिया सलाहकार समिति की स्थापना करने की घोषणा की है? भारत सरकार, तुर्की सरकार, कोरिया सरकार या फिर इनमें से कोई नहीं। सही हमारा आंसर आता है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, भारत सरकार। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं, भारत सरकार ने हाल ही में सेमिकॉन इंडिया सलाहकार समिति की स्थापना करने की घोषणा की है। सेकेंड पॉइंट है जिसका नेतृत्व इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्री अश्विनी करेंगे और राजीव चंद्रशेखर राज्य मंत्री इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय उपाध्यक्ष के रूप में होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जो कि इम्पोर्टेंट हमारा क्वेश्चन है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल की मासिक रेडियो वार्ता लोकवाणी की 28वीं कड़ी का प्रसारण कब होगा? 15 अप्रैल 2022, 17 अप्रैल 2022, 1 मई 2022 या फिर 4 मई 2022। करेक्ट आंसर देखते हैं दोस्तों, 17 अप्रैल 2022 इसका करेक्ट आंसर आएगा। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल लोकवाणी में इस बार नवा छत्तीसगढ़ नवा बजट विषय पर बातचीत करेंगे। कब करेंगे? 17 अप्रैल 2022 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जो कि इम्पोर्टेंट है। छत्तीसगढ़ के बस्तर में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए वीडियो एल्बम बनाया गया है जिसका नाम है मोर राजनांदगांव, दूसरा है अरपा पैरी के धार, तीसरा है बस्तर चो गीत और चौथा है इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर देख लेते हैं दोस्तों, बस्तर चो गीत। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं, इसे आरुग म्यूजिक के यूट्यूबर चैनल पर लॉन्च किया गया है। एनएमडीसी और जिला प्रशासन ने मिलकर 4 मिनट 48 सेकंड के इस वीडियो एल्बम को बनाया गया है। बस्तर ची गीत सॉन्ग को सागर बोस और भुवनेश्वर यादव ने लिखा गया है, जिसका गायक राकेश तिवारी ने अपनी आवाज़ दी है। इस गीत में बस्तर के प्रमुख एवं उभरते पर्यटन स्थलों को आकर्षित ढंग से दिखाया गया है। इस वीडियो एल्बम बनाने का मुख्य उद्देश्य है पर्यटन को बढ़ावा देने से है। बस्तर ची गीत, आप लोग आंसर को याद रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ़ में कितनी और नई तहसील बनने की घोषणा की है? पाँच, छः, सात, दस। करेक्ट आंसर देख लेते हैं दोस्तों, छः। विनियोग विधेयक पर चर्चा के दौरान सीएम भूपेश बघेल ने घोषणा की है। इसमें कवर्धा जिले में पिपरिया और कुंडी, कोरिया जिले में बचरा पैरी और बलरामपुर में चलगली, जांजगीर चांपा में हसौद और मुंगेली में सारगांव शामिल है। सीएम अलग अलग अवसरों पर पिछले तीन सालों में चौहत्तर नई तहसील की गठन घोषणा कर चुके हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एशिया का सबसे बड़ा फॉसिल हेरिटेज साइट छत्तीसगढ़ बनेगा। फॉसिल हेरिटेज को विकसित करने के लिए कितने रुपए का प्रोजेक्ट तैयार किया गया है? पाँच करोड़ दस लाख या फिर छः करोड़, आठ करोड़ या फिर दस करोड़। करेक्ट आंसर देख लेते हैं दोस्तों, आठ करोड़। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इस क्वेश्चन को अभी पटवारी या फिर होटल अधीक्षक में पूछा जा सकता है। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं, हाल ही फिलहाल आठ करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट तैयार किया गया है। यह भारत का पांचवा व प्रदेश का पहला समुद्रीय जीवाश्म पार्क है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल विश्व वानिकी दिवस पर वर्चुअल नींव रखेंगे। पार्क का 21 मार्च को सीएम के हाथों वर्चुअल नियम रखवाने वाले का कार्यक्रम प्रस्तावित है। कोरिया जिले के हसदेव नदी तट पर 28 करोड़ साल पुराने मेरिट कौशल पार्क को संरक्षित एवं बायोडार्फी डार्फिन साइड बनाने की चिन्हित कर लिया गया है। यह एशिया का सबसे बड़ा हॉलिस्ट हेरिटेज साइट बनेगा। मनेन्द्रगढ़ रेलवे स्टेशन में बोर्ड लगाया गया है। फॉसिल पार्क को विकसित करने आठ करोड़ रुपये बजट बनाया गया है। यह राशि एस ई सी एल के सी एल आर मद से मिलेगी। I hope दोस्तों क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। केंद्र केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने छत्तीसगढ़ में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के लेबर बजट में कितने मानव दिवस की बढ़ोतरी की मंजूरी दी गई है?
एक करोड़, दूसरा है तीन करोड़ चार लाख रुपये, तीसरा है दो करोड़ बाईस लाख रुपए या फिर पाँच करोड़ तीस लाख रुपये। करेक्ट आंसर हमारा आता है दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, दो करोड़ बाईस लाख रुपए। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं, दो करोड़ बाईस लाख मानव दिवस की बढ़ोतरी की मंजूरी दी गई है। अब प्रदेश में चालू वित्तीय वर्ष के लिए मनरेगा के तहत रोजगार सृजन का लक्ष्य साढ़े तेरह करोड़ मानव दिवस के बढ़ाकर पंद्रह दशमलव बहत्तर करोड़ मानव कल्याण को हो जाएगा। सेकंड पॉइंट है, छत्तीसगढ़ में लेबर बजट बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। प्रदेश में इस वर्ष अब तक मनरेगा के अंतर्गत अट्ठाईस लाख से अधिक परिवारों के करीब चौवन लाख पाँच हजार श्रमिक को काम दिया गया है। इस दौरान चार लाख पचहत्तर हजार तीन सौ चौहत्तर परिवारों को सौ दिनों से अधिक रोजगार की मुहैया कराया गया है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस क्वेश्चन को भी पटवारी या फिर होटल अधीक्षक में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कब गोमन गुलाब लॉन्च किया है? एक मार्च, एक फरवरी, बारह मार्च या फिर सोलह मार्च। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका सही आंसर क्या होगा। सेकंड हमारा क्विज है दोस्तों, छत्तीसगढ़ में कितने कोसा सिल्क की यात्रा पर प्रकाशित पुस्तक का विमोचन किया? मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, दूसरा है राज्यपाल अनुसुईया उइके और तीसरा है टी एस सिंहदेव और चौथा है अमरजीत भगत। इसका आंसर भी आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका सही आंसर क्या होगा। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो एक लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए डेली करंट अफेयर के लिए। मैं मिलता हूं अगला करंट अफेयर में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video दोस्तों।